मैं Kuldeep Kumar Sharma, structure and bonding की आज थर्ड क्लास अपन स्टार्ट करे थे। लास्ट टाइम अपना टॉपिक चल रहा था बंध लंबाई, जो मैंने छोड़ दिया था, उसको शुरू करते हैं आज। बंध लंबाई दो नाभिकों के बीच की दूरी, दो नाभिकों या दो बंधित नाभिकों के बीच की, दो बंधित नाभिकों, दो बंधित नाभिकों के बीच की दूरी को, बीच की दूरी को, बीच की दूरी को बंध लंबाई या बंध दूरी कहते हैं। तो देखो क्या है कि दो बंधित नाभिकों के बीच की दूरी, दो बंधित नाभिकों के बीच की दूरी, तो बंधित नाभिक जैसे एक परमाणु है, दूसरा परमाणु ये है, दोनों परमाणु मिलकर अणु बना रहे हैं और इन अणुओं में से पहला परमाणु का नाभिक ये रहा, दूसरे परमाणु का नाभिक ये रहा, इन दोनों के बीच की दूरी को, ये जो दूरी है लैम्डा ए बी बराबर आर ए त्रिज्या, इस वृत्त की त्रिज्या प्लस आर बी, तो बंध लंबाई बराबर क्या हो गई, इन दोनों के बीच की दूरी, तो बंध लंबाई क्या हो गई है, बंध लंबाई दो नाभिकों के, दो नाभिक ए और बी के बीच की दूरी को बंध लंबाई कहते हैं। लेकिन बंध लंबाई को प्रभावित करने वाले अलग-अलग कारक हैं, जैसे कि अणुओं की जो अलग-अलग प्रकृति होगी, मतलब अलग अणुओं का नेचर होगा, वो नेचर के अनुसार इन बंध लंबाई का मान बढ़ेगा घटेगा, उसके बारे में अपन बात करते हैं। ठीक है, इसे लिख लीजिए। बात करते हैं कि अणु मतलब बंध लंबाई को प्रभावित करने वाले कारक, बंध लंबाई को प्रभावित करने वाले कारक, बंध लंबाई को प्रभावित करने वाले कारक, तो पहला लिखते हैं अपन विद्युत ऋणता। विद्युत ऋणता, विद्युत ऋणता से क्या है कि अगर दो परमाणुओं के बीच, दो परमाणु है जैसे कि H व सी एल, ठीक है, एच सी एल की बात की जाए तो H का हो गया दो पॉइंट एक इलेक्ट्रॉनिक, दो पॉइंट एक इसका विद्युत ऋणता होती है, इसकी तीन पॉइंट चार आठ, तो इन दोनों के बीच में विद्युत ऋणता का अंतर कितना है, लगभग एक पॉइंट चार या एक पॉइंट तीन आठ का विद्युत ऋणता का अंतर है। जबकि अपन बात करते हैं कार्बन और हाइड्रोजन के बंध की बात करें तो कार्बन की लगभग दो, दो जीरो दो होती है और इसकी दो पॉइंट एक, इन दोनों के बीच में कितने का अंतर है, पॉइंट वन का। तो जिन परमाणुओं के बीच में विद्युत ऋणता का अंतर ज़्यादा है, जिन परमाणुओं के बीच में विद्युत ऋणता का अंतर ज़्यादा है, उसकी बंध लंबाई, उसकी बंध लंबाई, उसकी बंध लंबाई कम होगी।
और जिसके बीच में विद्युत ऋणता का अंतर कम है उसकी बंध लंबाई ज़्यादा होगी। अब मैं समझाता हूँ क्यों होगी। देखो हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में क्लोरीन ज़्यादा विद्युत ऋणी है, तो विद्युत ऋणी परमाणु के होने की वजह से हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा, और जितने स्ट्रांगली अट्रैक्ट करेगा उतनी ये बंध लंबाई क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी, उतनी ये बंध लंबाई क्या हो जाएगी, और कम हो जाएगी। लेकिन यहाँ देखो कार्बन और हाइड्रोजन की लगभग विद्युत ऋणता समान है, तो ये न, न तो हाइड्रोजन इसको अट्रैक्ट कर सकता है ना कार्बन इसको अट्रैक्ट कर सकता है। इसकी वजह से इन दोनों के बीच में बॉन्ड लेंथ क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, और उनमें बॉन्ड लेंथ में कोई चेंज नहीं आएगा। समझ में आया? तो लिख सकते हैं अपन, लिख सकते हैं बंध लंबाई, बंध लंबाई विद्युत ऋणता के व्युत्क्रमानुपाती होती है, बंध लंबाई विद्युत ऋणता के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो दो परमाणुओं में, दो परमाणुओं में, दो परमाणुओं में विद्युत ऋणता का अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर, विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर, विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर क्या होगा, विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर बंध लंबाई का मान, बंध लंबाई का मान कम होता है, विद्युत ऋणता में बंध लंबाई का मान कम होता है, जबकि, जबकि, जबकि परमाणुओं के मध्य, जबकि परमाणुओं, परमाणुओं के मध्य, परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर कम होगा, विद्युत ऋणता का अंतर कम हो तो बंध लंबाई, बंध लंबाई का मान बढ़ता है। समझ में आया कि अगर दो परमाणुओं के बीच में विद्युत ऋणता का अंतर कम है, विद्युत ऋणता का अंतर कम है तो बंध लंबाई का मान तो बढ़ जाएगा, अगर विद्युत ऋणता का अंतर ज़्यादा है तो क्या होगा, बंध लंबाई कम हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं इसके बारे में। एग्जांपल लेके अपन पहले एग्जांपल लिया था अपन एच सी एल और कार्बन हाइड्रोजन बंध किया, तो इसके बारे में अपन एक्सप्लेन करते हैं।
HCl अणु में, HCl अणु में हाइड्रोजन व क्लोरीन, हाइड्रोजन व क्लोरीन परमाणुओं के मध्य, हाइड्रोजन व क्लोरीन परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर ज़्यादा होने के कारण, ज़्यादा होने के कारण, के कारण क्लोरीन परमाणु, क्लोरीन परमाणु हाइड्रोजन परमाणु के, हाइड्रोजन परमाणु के इलेक्ट्रॉन को, हाइड्रोजन परमाणु के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर, अपनी ओर आकर्षित करते हैं, आकर्षित करते हैं या खींचते हैं, अपनी ओर आकर्षित करते हैं, जिससे, जिससे बंध लंबाई, जिससे बंध लंबाई के मान में, के मान में कमी आती है। ठीक है, समझ में आया कि हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में विद्युत ऋणता का अंतर क्या है, लगभग 1.38 है। तो इसकी वजह से जो क्लोरीन परमाणु है, क्लोरीन परमाणु क्या हाइड्रोजन से अधिक विद्युत ऋणी है, हाइड्रोजन से अधिक विद्युत ऋणी है, और ये हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, अपनी ओर आकर्षित करेगा, अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो ये हाइड्रोजन इसकी ओर आकर्षित हो रहा है, तो इन दोनों के बीच में बॉन्ड डिस्टेंस क्या होगा, कम हो जाएगा, और बॉन्ड डिस्टेंस कम होगा तो बंध लंबाई का मान भी कम होगा। ठीक है, समझ में आया। अब हम बात करते हैं, अब दूसरा एग्जाम्पल लिया था अपने, उसके बारे में बात करते हैं, और कार्बन हाइड्रोजन बंध के बारे में। तो कार्बन हाइड्रोजन अणु में, मतलब अस्सी मेथेन अणु में, अपन सी एच फोर अणु, अणु की बात करते हैं, मेथेन अणु की बात करते हैं। कार्बन हाइड्रोजन, कार्बन हाइड्रोजन परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर कम होने के कारण, विद्युत ऋणता का अंतर कम होने के कारण कार्बन परमाणु, कार्बन परमाणु हाइड्रोजन परमाणु के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर, अपनी ओर आकर्षित, अपनी ओर आकर्षित नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, नहीं करते हैं, जिससे अणु के बंध लंबाई के मान में वृद्धि होती है, तो देखो हाइड्रोजन और कार्बन, कार्बन और हाइड्रोजन की विद्युत ऋणता लगभग सिमिलर होती है, लगभग सिमिलर होती है। तो सॉरी सॉरी उल्टा लिख दिया, लगभग सिमिलर होती है। तो इन दोनों की विद्युत ऋणता समान है, तो न तो हाइड्रोजन कार्बन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा, न कार्बन हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करेगा। तो इनकी बंध लंबाई में कोई चेंज नहीं होगा, क्योंकि विद्युत ऋणता का अंतर कम है तो इसकी बंध लंबाई ज़्यादा से ज़्यादा रहेगी, कम तो हो नहीं सकती, क्योंकि विद्युत ऋणता अगर बढ़ेगी तो इन दोनों के बीच में कोई ना एक परमाणु अपनी ओर आकर्षित करेगा, आकर्षित करने की वजह से दूसरे परमाणु अपनी उस, उसकी ओर उसके ओर आ जाएगा, जिसकी वजह से इसकी बंध लंबाई का मान कम हो जाएगा। तो लिख लीजिए इसे पूरा। तो पहला चीज़ तो विद्युत ऋणता बंध लंबाई की व्युत्क्रमानुपाती होती है, ये याद रखना। फिर अपन विद्युत ऋणता का, अगर विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ेगा तो बंध लंबाई कम हो गया, अगर विद्युत ऋणता का अंतर कम होगा तो बंध लंबाई बढ़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं अपन बंध क्रम। इसका दूसरा फैक्टर है बंध क्रम। बंध क्रम भी, बंध क्रम भी बंध लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है। बंध क्रम भी, बंध क्रम भी बंध लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जैसे जैसे परमाणु का एस करेक्टर बढ़ेगा, जैसे जैसे परमाणु में एस करेक्टर बढ़ेगा, वैसे वैसे बंध लंबाई का मान कम होता जाएगा। बंध क्रम, बॉन्ड ऑर्डर। बंध क्रम में पता है ना अपन S P three, S P two, S P से एस करेक्टर निकाल के अपन बंध क्रम निकालते हैं। तो बंध लंबाई व्युत्क्रमानुपाती है बंध क्रम के। ठीक है, अब बात करते हैं बंध क्रम। तो देखो S P, S P two और एस पी थ्री, तो इन तीनों कक्षकों का अपन एस करेक्टर निकालते हैं, बंध क्रम निकालते हैं। एस पी, एस पी में कितने कक्षक है? दो कक्षक है। सौ बटे दो बराबर पचास प्रतिशत एस करेक्टर इसका। इसमें तीन कक्षक है तो सौ बटे तीन, दो तो पी के और एक एस का, तो तीन कक्षक है तो तैंतीस पॉइंट तीन तीन एस करेक्टर। इसमें चार कक्षक है तो सौ बटे चार, तो पच्चीस परसेंट। ठीक है, एस, ये एस करेक्टर तो अपन ने निकाल दिया बंध क्रम के अनुसार। अब बंध क्रम क्या है? बंध लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होगा। जितना ज़्यादा बंध क्रम होगा, एस करेक्टर होगा, जितना ज़्यादा एस करेक्टर होगा उसकी बंध लंबाई का मान उतना ही कम होगा। तो एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री, इस ऑर्डर में बंध क्रम क्या हो रहा है? बॉन्ड ऑर्डर, बंध क्रम बढ़ रहा है, बढ़ रहा है तो बंध लंबाई, बंध लंबाई कम होगी, ठीक है, अगर इसका विपरीत ले लेते हैं sp3, sp2 और sp, इसमें बंध क्रम क्या हो रहा है, बंध क्रम घट रहा है तो बॉन्ड लेंथ, बंध बंध लंबाई या बंध क्रम, बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी। ठीक है, समझ में आया कि बंध कर, बंध क्रम बंध लंबाई के व्युत्क्रमानुपात होगा, जैसे जैसे बॉन्ड ऑर्डर बढ़ेगा वैसे वैसे बंध लंबाई का मान कम हो जाएगा, और जैसे जैसे बॉन्ड, बॉन्ड, बॉन्ड ऑर्डर कम होगा वैसे वैसे बंध लंबाई का मान बढ़ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, इसमें तीसरा फैक्टर है अनुनाद, रेजोनेंस। अनुनाद तो आप पहले पढ़ा भी होगा अनुनाद के बारे में। अनुनाद भी जस्ट ऐसे ही होगा, जैसे जैसे परमाणु में अनुनाद बढ़ेगा, अनुनाद होता जाएगा, जैसे जैसे परमाणुओं में, जैसे अणुओं में अनुनाद, रेजोनेंस की बात की जाए, अनुनाद की बात की जाए, अनुनाद एक परमाणु, एक परमाणु की एक संरचना में नहीं हो सकता, परमाणु के अलग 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 संरचनाओं में जिसमें पाई और सिग्मा बंध कॉन्जुगेशन में हो, मतलब अल्टरनेटली उपस्थित हो, जैसे पाई बंध सिग्मा पाई ऐसे कॉन्जुगेशन में उपस्थित हो, हर जगह अल्टरनेट पाई सिग्मा बंध उपस्थित होंगे, तो उन दोनों उनके बीच में क्या होगा, रेजोनेंस होगा। उस रेजोनेंस की वजह से अलग-अलग संरचनाएं बनेंगी और हर, हर संरचना अपने किसी न किसी गुण की व्याख्या करती है, और अनुनाद के कारण परमाणु स्थायित्व ग्रहण करेगा, और स्थायित्व ग्रहण करेगा तो बंध लंबाई का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो ठीक है, समझ में आया, इसके बारे में लिख लेते हैं। अनुनाद के कारण, अनुनाद के कारण, अनुनाद के कारण एकल बंध में, एकल बंध में, एकल बंध में द्विबंध के अनुनाद के कारण एकल बंध में द्विबंध के गुण आते हैं, गुण आ जाते हैं, गुण आते हैं, जबकि द्विबंध, जबकि द्विबंध में एकल बंध के गुण आ जाते हैं, एकल बंध के गुण आ जाते हैं। इसी कारण, इसी कारण, इसी कारण एक एग्जाम्पल लेते हैं बेंजीन। इसी कारण इसी कारण बेंजीन यौगिक में, बेंजीन यौगिक C six H six, C six H six यौगिक में समस्त कार्बन परमाणु की बंध लंबाई, बंध लंबाई समान होती है, बंध लंबाई समान होती है, बंध लंबाई समान होती है। और प्रत्येक कार्बन के मध्य कार्बन कार्बन के मध्य, प्रत्येक कार्बन कार्बन के मध्य, प्रत्येक कार्बन कार्बन के मध्य बंध लंबाई एक पॉइंट चार जीरो एंगस्ट्रॉन्ग होती है। तो ऐसा क्यों होता है कि इनकी बंध लंबाई समान होती है? ठीक है, तो एक बेंजीन की संरचना बना के देखते हैं कि बेंजीन में तीन पाई बंध, तीन पाई बंधित कार्बन परमाणु है और तीन सिग्मा बंधित कार्बन परमाणु है। तो पाई बंध का अपन ने लिखा अनुनाद के कारण, एक अनुनादी प्रक्रिया के कारण सिग्मा बंध जो पाई बंध है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, सिग्मा बंध में कन्वर्ट हो जाता है। जो सिग्मा बंध है वो पाई बंध में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये जो यहाँ जो पाई बंध था ये किस में चेंज हो गया, सिग्मा बंध में। यहाँ सिग्मा बंध था वो पाई बंध में चेंज हो गया, यहाँ पाई बंध था वो सिग्मा बंध में, यहाँ सिग्मा बंध था पाई में। ऐसे ही जहाँ सिग्मा बंध थे वहाँ वो चेंज हो गया पाई में और पाई हो गया सिग्मा बंध में। तो इस तरह की अनुनादी प्रक्रिया के कारण पूरा परमाणु क्या, पूरे परमाणु में पाई इलेक्ट्रॉन्स रोटेट कर रहे हैं और इस परमाणु में पाई इलेक्ट्रॉन रोटेट कर रहे हैं, इसके पता, इससे, इससे ये पता नहीं चलता कि कार्बन की बंध लंबाई सम, क्या है। तो अल्टरनेटिव, अल्टरनेटली पाई, पाई बंध और सिग्मा बंध का रोटेशन होने की वजह से अपन इसको एक संकरित हाइब्रिड स्ट्रक्चर में बेंजीन को लिखा जाता है कि इसमें जो पाई इलेक्ट्रॉन्स है वो किसी भी कार्बन पर मूव कर रहे हैं, किसी भी कार्बन पर मूव करते जा रहे हैं। इस मूवमेंट के अनुसार इन जे छहों कार्बन की जो बंध लंबाई है, इन छहों कार्बन की बंध लंबाई क्या होगी, एक सौ एक पॉइंट चार जीरो एंगस्ट्रॉम होगी, क्योंकि अनुनादी प्रक्रिया के कारण ये स्थायित्व प्रदान करेगा और इसके स्थायित्व प्रदान करने की वजह से बॉन्ड लेंथ भी क्या हो जाएगी, सिमिलर हो जाएगी, क्योंकि पाई इलेक्ट्रॉन और सिग्मा इलेक्ट्रॉनों का अनुनादी प्रक्रिया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनने के कारण ये आपस में रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं, जिसमें एक हाइब्रिड इलेक्ट्रॉन में पाई इलेक्ट्रॉन और सिग्मा, जो पाई इलेक्ट्रॉनों का रोटेशन है, ये पाई इलेक्ट्रॉनों का रोटेशन किस कार्बन पर इससे पता नहीं लगा जा सकता, क्योंकि ये इतने फास्टली मूव करता है कि इसके बारे में अपन को इसको एब्जॉर्व करना पॉसिबल ही नहीं, इसकी जो पिक्स प्राप्त होगी वो पता करना पॉसिबल ही नहीं है। इसलिए इसकी हाइब्रिड स्ट्रक्चर अपन हमेशा बेंजीन को कैसे लिखते हैं अपन, ऐसे लिखते हैं। इससे लिखने का मतलब ये है कि इस, इस स्ट्रक्चर में ये पता चलता है कि जो पाई इलेक्ट्रॉन है, इन पाई इलेक्ट्रॉन, ये पाई बंध है, इन पाई बंध की पोजीशन क्या है, क्योंकि पाई बंध पूरी संरचना में रोटेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से कार्बन छह कार्बन है ना, उन कार्बनों की स्थिति सिमिलर है, छह के आकार मतलब छह के बीच में बंध लंबाई समान है, बॉन्ड एनर्जी समान है, सब चीज़ समान है, इसलिए इनकी बंध लंबाई का मान भी समान होता है। ठीक है, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे, बंध ऊर्जा। किसके बारे में? बंध ऊर्जा के बारे में। बंध ऊर्जा किसी भी बंध को तोड़ने व जोड़ने के दौरान निकली या दी गई ऊर्जा को अपन बंध ऊर्जा कहेंगे। तो पहले बात करते हैं बॉन्ड, अब नेक्स्ट टॉपिक लिख लेते हैं अपन बॉन्ड एनर्जी। ये समझ में आया? लिख लेना इसे। बंध ऊर्जा दो प्रकार की होती है। बंध ऊर्जा दो प्रकार की होती है, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी और बॉन्ड एसोसिएशन एनर्जी। बंध वियोजन ऊर्जा और तथा बंध योजन ऊर्जा। बंध, बंध ऊर्जा दो प्रकार की होती है। पहला है बंध वियोजन ऊर्जा। बंध वियोजन ऊर्जा दो परमाणुओं के मध्य, दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित बंध, ए और बी दो परमाणु है, दो परमाणुओं के मध्य बंधित, दो परमाणु जिस बंध द्वारा बंधित है, इसे तोड़ने के लिए, इस बंध को तोड़ने के लिए अपन को एनर्जी देनी पड़ेगी। इस एनर्जी को क्या कहेंगे अपन? बंध वियोजन ऊर्जा, जिससे ये बॉन्ड टूटकर ए प्लस बी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो बंध वियोजन ऊर्जा वह ऊर्जा, वह ऊर्जा जो दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित बंध को तोड़ने के लिए दी जाती है, उसे बंध वियोजन ऊर्जा कहते हैं। तो बंध वियोजन ऊर्जा, दो परमाणु, दो परमाणुओं, दो परमाणु के मध्य उपस्थित, दो परमाणु के मध्य उपस्थित बंध को, बंध को तोड़ने के लिए, बंध को तोड़ने के लिए दी गई ऊर्जा, दी गई ऊर्जा, बंध को तोड़ने के लिए दी गई ऊर्जा बंध वियोजन, बंध वियोजन ऊर्जा कहलाती है।
ठीक है, बंध वियोजन ऊर्जा दो परमाणुओं के मध्य उपस्थित बंध को तोड़ने के लिए दी गई ऊर्जा को बंध वियोजन ऊर्जा कहते हैं। तो ए प्लस बी को एनर्जी देंगे, ए प्लस ए, ए बी अणु को अपन एनर्जी देंगे तो इसमें उपस्थित बंध क्या हो जाएगा, टूट जाएगा और ए प्लस बी में दो अलग अलग परमाणु में डिवाइड हो जाएंगे। तो E plus, E plus energy दी इसको, ठीक है। अब बात करते हैं सेकंड की बात करते हैं, बंध योजन ऊर्जा। बंध योजन, बंध योजन ऊर्जा तो परमाणु को स्थायी करने के लिए, मतलब बंध योजन बंध बनने के लिए, तो परमाणु को स्थायी होने के लिए, परमाणु को स्थायी होने के लिए, स्थायी होने के लिए, होने के लिए किसी अन्य परमाणु से, किसी अन्य परमाणु से जुड़ता है, किसी परमाणु से किसी अन्य परमाणु से संयोजित होता है, संयोजित होता है। इस संयोजन के दौरान, इस संयोजन, इस संयोजन के दौरान निकली ऊर्जा, इस संयोजन के दौरान निकली ऊर्जा बंध योजन, बंध योजन ऊर्जा कहलाती है। ठीक है, क्या हो रहा है कि कोई भी परमाणु है, कोई भी परमाणु अपनी स्टेबिलिटी मतलब स्थायी होने के लिए किसी अन्य परमाणु से साथ संयोजन करता है। इस संयोजन के दौरान, इस संयोजन के दौरान जब दो परमाणु आपस में निकले जुड़ेंगे, जैसे ए प्लस बी दो परमाणु जब आपस में जुड़ेंगे तो इन दोनों की अलग अलग एनर्जीज होगी। दोनों एनर्जी, दोनों अपनी जो एनर्जी को मूव करेंगे, अगर एनर्जी को पास में लाके अटैच करेंगे, बंध बनाएंगे। इस बंध बनने के दौरान, बंध बन गया, इसके बाद भी अणुओं की जो एनर्जी है वो क्या होगी, बाहर निकलेगी। तो इस, इस, इस निकली हुई एनर्जी को अपन क्या बोलेंगे, बंध योजन ऊर्जा। क्या कहेंगे, बंध योजन ऊर्जा, बंध योजन ऊर्जा। ठीक है, बंध योजन ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक। अब नेक्स्ट बात करते हैं अपन बंध बंध योजन ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक। बंध योजन मतलब बंध क्या, बंध ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक। नेक्स्ट टॉपिक अपन बात करते हैं, बंध ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक। बंध ऊर्जा तो समझ में आया, बंध ऊर्जा दो प्रकार की होती है, बंध वियोजन ऊर्जा और बंध योजन ऊर्जा। बंध योजन वियोजन ऊर्जा मतलब दो परमाणुओं के में उपस्थित बंध को तोड़ने के लिए दी गई ऊर्जा बंध वियोजन ऊर्जा कहलाएगी, और दो परमाणु को जोड़ने के दौरान निकली गई ऊर्जा को क्या कहेंगे अपन, बंध योजन ऊर्जा कहेंगे। तो बंध ऊर्जा को, बंध ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक, बंध योजन बंध ऊर्जा को प्रभावित करने वाले कारक। तो पहला बात करते हैं अपन विद्युत ऋणता की। किसकी बात करते हैं? विद्युत ऋणता। अब विद्युत ऋणता फर्स्ट बात की अपन ने विद्युत इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या विद्युत ऋणता। तो यहाँ अपन ने बंध लंबाई की बात की थी, बंध लंबाई विद्युत ऋणता के व्युत्क्रमानुपाती होती है, जबकि बंध ऊर्जा, बंध ऊर्जा बंध विद्युत ऋणता के समानुपाती होती है, विद्युत ऋणता के समानुपाती होते हैं। जैसे जैसे विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ेगा वैसे वैसे अणुओं की विद्युत बंध ऊर्जा का मान भी बढ़ेगा। तो देखें कि जब दो परमाणुओं के मध्य, जब दो परमाणुओं, जब दो परमाणुओं के मध्य, जब दो परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता,
हाल बोले तो मैं आपने
विद्युत ऋणता का अंतर,
कैलाश बन जाना ना राजू सिंधी। तो क्या होता है आयो मैं बता दिया सारा प्लॉट
विद्युत ऋणता का अंतर,
आ जाओ आ जाओ ले।
विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर, विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर बंध ऊर्जा का मान,
बनी नहीं
बंध ऊर्जा का मान,
बने ध्यान दो
मान भी, बंध ऊर्जा का मान भी बढ़ता है,
और चार दिन में आ जाओ। नाश्ता ही पेट में चार आई आई हाँ? विमान आ जाए तू ले जाएगा
बंध ऊर्जा का मान भी बढ़ता है। तो देखो HCl की बात करते हैं, H व Cl के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर ज़्यादा है 2.1 और एक पॉइंट सॉरी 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 तीन पॉइंट चार आठ। इनके बीच में विद्युत ऋणता का अंतर कितना है? टोटल 1.38 का है। तो जैसे इन दोनों के बीच में विद्युत ऋणता का अंतर जितना ज़्यादा होगा तो ये परमाणु उतना ही ज़्यादा स्थायी होगा, और स्थायी बंध को तोड़ने के लिए, स्थायी बंध को तोड़ने के लिए अपन को ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। तो इसलिए अपन कह सकते हैं कि जैसे जैसे परमाणुओं के मध्य, परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ेगा तो उनके मध्य, उनके मध्य बंध ऊर्जा का मान भी बढ़ेगा, क्योंकि ये दोनों जो विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ेगा तो ये अणु क्या हो जाएगा, और ज़्यादा पास आ जाएगा, और पास वाले बंध को बल जितना ज़्यादा स्ट्रांगली होल्ड होगा, क्लोरीन हाइड्रोजन परमाणु को जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्ट्रांगली होल्ड करके रखेगा वह इतना ही इस बंध को तोड़ने के लिए अपन को ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी। तो कह सकते हैं कि दो परमाणु के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ेगा तो बंध ऊर्जा का मान भी बढ़ेगा। लेकिन अगर बात करें जब दो परमाणु, जब दो परमाणुओं के मध्य, जब दो परमाणुओं के मध्य, जब दो परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता, जब दो परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता का, विद्युत ऋणता का अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर कम होगा तो बंध ऊर्जा का मान भी, बंध ऊर्जा का मान भी, मान भी कम होगा। ठीक है, तो बंध ऊर्जा का मान भी क्या होगा, कम होगा। ठीक है, अब बात करते हैं अपन नेक्स्ट एग्जांपल की बात करते हैं। आ, एक और एग्जाम, इसका एग्जांपल देखते थे। आ, नहीं, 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 चलो ठीक है, बंध ऊर्जा का मान भी कम होगा। फिर अपन बात करते हैं बंध क्रम के बारे में। किसके बारे में बात करें, बंध। तो देखो बंध क्रम की बात करते हैं। नेक्स्ट दूसरा करेक्टर है अपने पास, फैक्टर है। आ, दूसरा जो फैक्टर है वो क्या है, बंध क्रम या बॉन्ड ऑर्डर। तो दो परमाणु, परमाणुओं के मध्य, परमाणुओं की संरचना में, परमाणुओं की संरचना में जितना, संरचना में जितना अधिक, जितना अधिक एस लक्षण या एस करेक्टर होगा, होगा उतनी ही, उतनी ही बंध ऊर्जा में, बंध ऊर्जा में वृद्धि होगी। तो समझ में आया कि परमाणु की संरचना में जितना अधिक एस करेक्टर होगा, जितना अधिक एस करेक्टर होगा तो S P, S P two and S P three. तो जितना ज़्यादा एस करेक्टर, सबसे ज़्यादा एस करेक्टर किसका है, इसका पचास परसेंट, तैंतीस पॉइंट तीन तीन परसेंट एंड पच्चीस परसेंट। तो सबसे ज़्यादा एस करेक्टर किसका है, एस पी का। तो इस ऑर्डर में जाने पर, इस क्रम में जाने पर बंध ऊर्जा का मान, बंध ऊर्जा का मान भी बढ़ता है और बंध क्रम का मान भी, मान भी इंक्रीज होता है। ठीक है, लिख लो इसे।
अब नेक्स्ट एग्जांपल, तीसरा जो फैक्टर देखते हैं, तीसरा फैक्टर है अपने पास परमाणु की साइज। अगर परमाणु की साइज बड़ी होगी तो उनके बंध लंबाई भी क्या होगी, ज़्यादा होगी, और बंध लंबाई ज़्यादा होगी, बंध लंबाई ज़्यादा होगी तो बंध ऊर्जा का मान क्या होगा, कम होगा। अब बात करते हैं परमाणु आकार की। तो परमाणुओं का आकार बढ़ने पर बंध ऊर्जा का मान घटता है। तो देखो, तो अपन तीसरा जो फैक्टर पढ़ रहे हैं परमाणु आकार। क्या पढ़ रहे हैं, परमाणु आकार। जैसे एक एग्जाम, एक नॉर्मल सी बात करते हैं, किसी मोटे आदमी को, किसी मोटे आदमी को बाइक पे या कार की सीट पे बिठाया जाए तो इजीली वो फिट नहीं हो पाएगा, ठीक है। ऐसे ही बात करते हैं कि दो परमाणु है, दो परमाणु में से किसी भी परमाणु की साइज़ बड़ी होगी, किसी मतलब दोनों परमाणु की साइज़ बड़ी होगी। जैसे बात करते हैं परमाणुओं की, परमाणुओं, परमाणु के आकार में, परमाणु के आकार में वृद्धि होने से, वृद्धि होने से, वृद्धि होने से बंध ऊर्जा का मान, बंध ऊर्जा का मान, बंध ऊर्जा का मान घटता है। परमाणु के आकार में वृद्धि होने से बंध ऊर्जा का मान घटता है। तो एग्जाम्पल देखते हैं, अब हम बात कर लेते हैं। एक अपवाद स्वरूप क्वेश्चन आता है कि एफ टू की साइज, एफ टू की साइज सी एल टू से कम है, लेकिन फिर भी उसकी बंध ऊर्जा का मान कम है। देखो क्या है, एफ टू की साइज, एफ टू का आकार सी एल टू से कम होता है, परंतु, परंतु एफ टू की बंध ऊर्जा, एफ टू की बंध ऊर्जा, एफ टू की बंध ऊर्जा का मान सी एल टू से, से कम होता है, क्यों? ठीक है, क्वेश्चन क्या है कि एफ टू का आकार सी एल टू से तो कम होता है, ठीक है, परंतु एफ टू की बंध ऊर्जा का मान सी एल टू की, जो सी एल टू की बंध ऊर्जा से कम होता है, क्यों? तो देखो एफ टू का आकार मिटा देता हूँ फिर समझाते हैं इसको, समझ लेते हैं अपन अच्छे से। एक अपवाद है ये कि एफ टू, जैसे ये एफ, ये एफ, ये छः इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि बाह्यतम कोश में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं तो एक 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 इलेक्ट्रॉन बंध बनाने में काम आ गए। अब देखो कि एफ टू अणु के अंदर एफ और एफ का परमाणु आकार छोटा होने के कारण ये जो इलेक्ट्रॉन्स है टू पी जेड कक्षक के जो इलेक्ट्रॉन्स है आपस में क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। क्या करते हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन्स है आपस में क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करती है। रिपल्शन के कारण इनकी बंध ऊर्जा का मान, रिपल्शन के कारण इनकी बंध ऊर्जा का मान, रिपल्सन के कारण इनकी बंध ऊर्जा का मान कम हो जाता है। जबकि C L two, C L two में क्लोरीन परमाणु का आकार, क्लोरीन परमाणु का आकार बड़ा होने के कारण टू पी जेड कक्षक के जो three P Z, three P Z कक्षकों के जो इलेक्ट्रॉन्स है उनका प्रतिकर्षण नहीं हो पाता है, लोन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का प्रतिकर्षण नहीं होता है, इसलिए इनकी बंध ऊर्जा का मान ज़्यादा होता है। ठीक है, लिखें इसको three P Z, three P Z, three P Z, three P Z. तो एफ टू परमाणु में, एफ टू अणु में, एफ टू अणु में, एफ टू अणु में फ्लोरीन परमाणु का, फ्लोरीन परमाणु का आकार, आकार छोटा होने के कारण, छोटा होने के कारण, छोटा होने के कारण, छोटा होने के कारण, आकार छोटा होगा, छोटा होने के कारण two P Z, two P Z कक्षकों के, कक्षकों के lone pairs, lone pair of electron का, इलेक्ट्रॉन का आपस में, आपस में प्रतिकर्षण होता है, प्रतिकर्षण होता है, जिससे, जिससे बंध ऊर्जा का मान, जिससे बंध ऊर्जा का मान, बंध ऊर्जा का मान कम हो जाता है, जिससे बंध ऊर्जा का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इन परमाणु में लोन पेयर, लोन पेयर का प्रतिकर्षण होता है, इलेक्ट्रॉन्स का आपस में रिपल्शन होता है, रिपल्शन के कारण बॉन्ड, जो बॉन्ड एनर्जी होती है, बॉन्ड एनर्जी क्या हो जाती है, कम हो जाती है, क्योंकि इनकी जो बॉन्ड स्टेबिलिटी होती है, बंध का स्थायित्व होता है, वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है, जिससे बंध ऊर्जा का मान वैसे ही कम हो जाता है। जबकि C L two, C L two की बात करें, मैं मिटा रहा हूँ इनको डायग्राम्स को, देख लेना आप।
जबकि, जबकि Cl2 अणु में, Cl2 अणु में क्लोरीन परमाणु का, क्लोरीन परमाणु का आकार, आकार अधिक होने के कारण, अधिक होने के कारण, आकार अधिक होने के कारण three P Z, three P Z कक्षकों का, कक्षकों के, कक्षकों के lone pairs, lone pair of electron का प्रतिकर्षण, प्रतिकर्षण नहीं होता है, प्रतिकर्षण नहीं होता है, जिससे नहीं होता है, जिससे बंध ऊर्जा के मान में, जिससे बंध ऊर्जा के मान में, में वृद्धि होती है, वृद्धि होती है। ठीक है, बस आज के लिए इतना ही। तो अगली क्लास के अंदर, अगली क्लास में अपन बात करेंगे अपन संयुग्मन, अतिसंयुग्मन मतलब कॉन्जुगेशन और हाइपर कॉन्जुगेशन के बारे में बात करेंगे। आज अपन ने, आज अपन ने बंध लंबाई और बंध ऊर्जा के बारे में बात की। बंध लंबाई क्या दो, दो परमाणुओं के बीच, दो परमाणुओं के बीच उपस्थित बंध दूरी, दो परमाणु के बाद दो परम-, दो नाभिकों के बीच की दूरी को अपन क्या बोलते हैं, बंध लंबाई कहते हैं। और बंध, बंध लंबाई में अपन तीन फैक्टर्स पढ़े थे, विद्युत ऋणता, बंध क्रम और अनुनाद। तो विद्युत ऋणता क्या होती है? विद्युत ऋणता परमाणु की विद्युत ऋणता, विद्युत ऋणता बंध लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो परमाणु के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर, परमाणुओं के मध्य विद्युत ऋणता का अंतर बढ़ने पर बंध, बंध लंबाई का मान कम होता है। अगर अंतर, विद्युत ऋणता का अंतर कम होगा तो बंध लंबाई का मान बढ़ेगा। फिर बंध क्रम पढ़ा था, बंध क्रम में जितना ज़्यादा एस करेक्टर होगा उतनी बंध लंबाई का मान कम होगा। फिर अपन ने बात की अनुनाद, अनुनाद के कारण अणुओं के मध्य पाई इलेक्ट्रॉनों का सिग्मा इलेक्ट्रॉन, सिग्मा इलेक्ट्रॉन और पाई इलेक्ट्रॉनों में चेंज होता है, जिसकी वजह से जितने भी मॉलिक्यूल में उपस्थित जितने भी कार्बन परमाणु है उनके मध्य, उनके मध्य स्थायित्व, उनके मध्य जो, उनके मध्य जो कार्बन कार्बन की साइज होती है, बंद कर दो बाबू जी।